हेलो दोस्तों, myhinditricks यूट्यूब चैनल पर आपको फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि किसी भी bootable pendrive को कैसे unbootable या फिर normal pendrive बनाते हैं। तो अगर आप अपने computer या फिर लैपटॉप को फॉर्मेट करते हैं, उसमें विंडोज़ डालते हैं, तो जाहिर सी बात है कि आप किसी pendrive का इस्तेमाल ही करते होंगे, क्योंकि आज की डेट में डीवीडी का ज़माना गया। काफ़ी सारे लैपटॉप में डीवीडी ड्राइवर भी नहीं होता है, काफ़ी लोग डेस्कटॉप में भी डीवीडी ड्राइवर रखते नहीं है, ठीक है। तो अगर आपके पास भी ऐसा एक pendrive है जो bootable है, जैसे कि मेरा एक pendrive है पंद्रह जी बी का pendrive, आप देख सकते हैं इसमें windows 10 है, पंद्रह जी बी के pendrive है, इसमें दोस्तों आपको bootable दिख रहा होगा, तो ये मेरा जो है bootable pendrive है। तो अगर मैं चाहूँ कि इसको हम फॉर्मेट करेंगे, इसको फॉर्मेट करके नॉर्मल जैसे मेरा pendrive पहले था, न्यू जब हम लोगों ने ख़रीदा था तब जैसे था उस टाइप से बनाएंगे, तो आज की इस वीडियो को देखकर आप बिल्कुल बना सकते हैं। तो काफ़ी लोगों के मन में सवाल आ सकता होगा कि हम लोग इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके फॉर्मेट बटन पर क्लिक करेंगे, फॉर्मेट बटन पर क्लिक करके इधर से फाइल सिस्टम चूज करके स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे और इसको फॉर्मेट कर लेंगे, तो ये दोस्तों सही हो जाएगा, normal pendrive बन जाएगा। लेकिन दोस्तों ये जो प्रोसेस अभी मैं आपको बताया, ये प्रोसेस दोस्तों हंड्रेड परसेंट सेफ नहीं है, हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। अगर आपको हंड्रेड परसेंट सही तरीके से अपने pendrive को, मतलब bootable pendrive को फॉर्मेट करना है, उसको नॉर्मल या फिर unbootable pendrive बनाना है, उसमें आपको अगर फिर पहले जैसे फाइल वगैरह को स्टोर करके रखना है, तो आपको आगे जाकर मैं जो मेथड बताऊंगा उसी को फॉलो करके आप, आपको अपने pendrive को फॉर्मेट करना है। तो कैसे, चलिए हम लोग वीडियो में देख लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों bootable pendrive को unbootable या फिर normal pendrive बनाने के लिए इसके ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी एक आर्टिकल लिख चुके हैं हमारे जो वेबसाइट है myhinditricks डॉट कॉम इसके ऊपर। तो अगर आपने अभी तक ये पोस्ट नहीं देखा है तो इस पोस्ट को भी फॉलो करके आप अपने pendrive को normal pendrive या फिर unbootable कर सकते हैं। तो इसके ऊपर हम लोगों ने डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप सारे के सारे कुछ बताया हुआ है, तो आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी चलिए देख लेते हैं कि कैसे हम लोग CMD को यूज करके हमारा जो bootable pendrive है उसको फॉर्मेट करके नॉर्मल जो न्यू pendrive होता है उस टाइप से बनाते हैं और उसमें कैसे हम लोग फाइल वगैरह को स्टोर कर, कर सकते हैं, ठीक है। तो इस काम के लिए दोस्तों आपको जो काम करना है, सबसे पहले आपको CMD का इस्तेमाल करना है। तो CMD use करने के लिए आप सीधा स्टार्ट बटन पर जाकर CMD type करके भी CMD open कर सकते हैं, जो है कॉमन प्रॉम्प्ट, या फिर दोस्तों आप विंडोज़ की प्लस are को एक साथ प्रेस करके भी इधर CMD type करके भी CMD को ओपन कर सकते हैं। तो कुछ CMD type आपके सामने इस टाइप से ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको इस जगह कुछ कमेंट टाइप करना है, जो है CMD कमेंट है वो आपको टाइप करना है और ये सारे के सारे दोस्तों जो कमेंट है आपको इस पोस्ट के अंदर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। आपको एक एक करके सभी स्टेप में दोस्तों जो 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 कमेंट आप हमने अभी देने वाले हैं वो सारे के सारे कमेंट आपको इसी पोस्ट के अंदर देखने को मिलेगा। तो इसका लिंक आपको वीडियो से मिल जाएगा, तो इस पोस्ट को आप एक बार देख लीजिए और कॉमेंट को दोस्तों आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहला जो दोस्तों कमेंट है वो आपको टाइप करना है disk part D I S K P A R T. उसके बाद आपको एंटर करना है। एंटर करते ही आपके सामने एक पॉपअप बॉक्स आ सकता है, तो आपको उधर से येस कर देना है। उसके बाद आपके सामने और एक दोस्तों जो है बॉक्स ओपन हो जाएगा, मतलब रन बॉक्स ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस बॉक्स में आपको एक और रन टाइप करना है। तो वो जो रन टाइप करना है वो है दोस्तों लिस्ट डिस्क, ठीक है। तो आपके computer में जितने भी हार्ड डिस्क ड्राइव है या फिर pendrive है वो सारे के सारे हम लोगों को अभी देखना है, ठीक है। तो देखने के लिए हम लोगों को लिस्ट डिस्क टाइप करना है। तो L I S T list D I S K list disk हम लोगों ने टाइप कर दिया है, ठीक है। तो लिस्ट डिस्क टाइप करते ही दोस्तों आपको एंटर करना है। एंटर करते ही आप देखेंगे कि आपको अपने जो है computer में जितने भी हार्ड डिस्क ड्राइव है, जितने भी pendrive वो शो कर जाएगा, ठीक है। तो मेरे में दोस्तों जीरो से स्टार्ट हुआ है, disk zero, disk one, disk two, disk three, ठीक है। तो मेरा जो डिस्क वन है वो मेरा हार्ड डिस्क ड्राइव है, ठीक है। आप देख सकते हैं अठारह सौ जी बी इसका साइज है, लगभग दोस्तों ये टू टी बी का मेरा जो हार्ड डिस्क है वो शो हो रहा है, ठीक है। मेरा जो डिस्क वन है दोस्तों वो है कि जो एक दोस्तों मेरा जो एस एस डी है, उसके बाद दोस्तों मेरा और एक हार्ड डिस्क ड्राइव है जो है दोस्तों जो है पाँच सौ जी बी का दोस्तों मेरा हार्ड डिस्क ड्राइव है। मेरा टोटल तीन हार्ड डिस्क ड्राइव है और एक दोस्तों जो है मेरा डिस्क थ्री में वो है मेरा pendrive जो है पंद्रह जी बी। तो आपको भी इस टाइप से आपका जो है pendrive को आपको समझना है। तो आपका जो pendrive होगा वो अगर फोर जी बी का होगा, बत्तीस जी बी का होगा, सोलह जी बी का होगा तो उसका साइज़ आपको इस जगह शो हो जाएगा। तो मेरा पंद्रह जी बी का है, मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरा पंद्रह जी बी का है। तो मेरा ये इधर पंद्रह जी बी में डिस्क थ्री शो हो रहा है। मैं आपको इसको इसलिए समझा रहा हूँ कि ताकि आगे जाकर ये बहुत ही ज़रूरी काम आपको करने वाला है, ताकि आप अपने जो है इस गलती से आप अपना दूसरा किसी ड्राइव को डिलीट ना कर दे। आपको pendrive को ही डिलीट करना है, इसलिए आपको ये जो डिस्क नंबर है इसको आपको सही से सिलेक्ट करना है। तो मेरा जो pendrive का डिस्क है वो है डिस्क थ्री। आपका वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, जो भी है आप वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो अभी जो आपको आपको अभी जो कमेंट टाइप करना है वो है कि सिलेक्ट डिस्क, ठीक है। तो मेरा जो है डिस्क थ्री है, तो मैं लिखूंगा S E L E C T select D I disk थ्री। तो मैंने सिलेक्ट डिस्क थ्री लिख दिया, मेरा थ्री है, आपका टू भी हो सकता है, वन भी हो सकता है। जो जिस जगह आपका जो pendrive शो हो रहा है उसी जो जो आप नंबर को आपको टाइप करना है डिस्क के बगल में। अभी एंटर एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं disk three is now the selected disk, मतलब ये जो है डिस्क है ये मेरा सिलेक्ट हो गया है। तो अभी जो आपको जो है और एक कमेंट टाइप करना है जो कि है दोस्तों क्लीन। आपको अपने जो डिस्क को है क्लीन करना है कमेंट के माध्यम से, तो क्लीन लिख दीजिए C L E A N clean. उसके बाद आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं disk part success cleaning the disk, ये डिस्क दोस्तों सक्सेसफुली क्लीन हो चुका है। अभी दोस्तों आपको और एक कमेंट टाइप करना है। तो ये जो कमेंट है दोस्तों इस पर आपको लिखना है एक पार्टीशन, एक प्राइमरी पार्टीशन क्रिएट करना है। उसके लिए आपको लिखना है create, C R E A T E, ठीक है, क्रिएट पार्टीशन। तो ये कमेंट आपको अपने हमारा जो वेबसाइट है वेबसाइट में मिल जाएगा। तो मैं लिख देता हूँ partition primary, P I M A R Y, ठीक है। उसके बाद आपको एंटर कर देना है। तो आपका प्राइमरी पार्टीशन भी क्रिएट हो चुका है। अब जो आपको एक जो और एक कमेंट लिखना है तो इसमें आपको लिखना है F O R M E T format, format, ठीक है। उसके बाद स्पेस देना है एफ एस, ठीक है। उसके बाद आपको ये सिंबल देना है। उसके बाद इधर आपको फाइल सिस्टम लिखना है, ठीक है। तो आप इधर N T F S format file system भी टाइप कर सकते हैं, एफ थर्टी टू जो डिफ़ॉल्ट है वो भी आप टाइप कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, F A T FAT thirty two type कर देते हैं। उसके बाद space quick, Q U I C K, quick लिख देते हैं। तो ये आपको सही से लिखना है। ये जो एफ थर्टी टू है इस जगह आप N T F S format file जो है फाइल सिस्टम होता है वो भी टाइप कर सकते हैं। तो अगर वो टाइप करेंगे तो आपका pendrive जो है USB drive है वो उसी फॉर्मेट में सेव होगा, मतलब फॉर्मेट होगा। और अगर आप एफ थर्टी टू सिलेक्ट करते हैं, टाइप करते हैं, तो आपका एफ जो फैट थर्टी टू है उसमें दोस्तों आपका फॉर्मेट हो जाएगा आपका pendrive. तो ये आप टाइप कर लीजिए, उसके बाद आपको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं इधर जीरो परसेंट कंप्लीटेड है, हंड्रेड परसेंट होने तक आपको वेट करना है। तो आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है और disk part successfully formatted the volume हो चुका है, ठीक है। तो आपका ये जो है pendrive फॉर्मेट हो चुका है। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और हम लोग क्या करते हैं, फिर से हम लोग अपना pendrive को चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो हमारा था पंद्रह जी बी का pendrive था, ठीक है। इसमें जो है ten point nine G B show हो रहा था, मतलब मेरा जो फोर जी बी यूज किया था मेरे विंडोज़ फाइल ने, तो वो गायब हो चुका है। इसको ओपन करेंगे तो ये देखेंगे दिस फोल्डर is empty, मतलब हमारा जो है pendrive है वो फॉर्मेट हो चुका है। और इसका हम लोग अगर फाइल सिस्टम चेक करेंगे तो फाइल सिस्टम में दोस्तों आपको जो है फैट थर्टी टू भी देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हैं फैट थर्टी टू। तो इस तरह दोस्तों आप बहुत आसान तरीके से एक परफेक्ट वे में अपने bootable pendrive को unbootable या फिर नॉर्मल फॉर्मेट जो है pendrive बना सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको आज का यह वीडियो हेल्पफुल लगा है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। तो आज का इतना ही, थैंक्स।